हाई दोस्तों गुड़ीबनिंग कैसे आप सब और आ गही हूं मैं छत में और नया साल आने वाला है मला आज के लास्ट डेया इकत्तिस है और हम कर रहें डेकॉरेशन कुछ यहां पर और यहां पर है सक्षम और हम दोनों यहां पर डेकॉरेट करेंगे यह बाई ने इधर सार इसको भी खोल देंगे अभी तो हवा चल रही तो इस वज़े से हमने बांदा नहीं है और यहां पर लाइटिंग तार का कर रही हूं मैं यहां पर इधर पूरा डेकॉरेट करेंगे यहां पर दिवार पर तो जैसे बच्चे फोटो गर खिचानी होगी तो यहां खिचा सकत है दोस्तों मैं तो हो गई हूं तयार और छे सवा छे मदब होने वाले है पानी चला रखा भी और अभी कोई नहीं आया पर मैंने सारा यहां रूम में सेटिंग करती सारी पैठने की और सब आएंगे भाई दीदी सब के सब वीडियो देखके पता चल जाएगा आपको कि ही हो ले देखकी और रहने की कि अधानने सेटने का रहे हैं तो सारी सेटिंग करें दिखातू इख दो जाए अ आपको तो Gi.nymi और क्या के अधियर वाले सारे बालून भूर अलों आ रहे हैं तो प्यों इसह लिखे हैं है और आदी यहां बालून भाद मैं शुचा रहा का त क्योंकि आगे जाके इस पर बात करूंगी फिर मैं तब्यत खराब होई थी मेरी तो और टिंटिन आ गया हो सोया हुआ था भी तक तो अभी वो भी तयार होएगा और उपर हमने तयार करी दिया सक्षम और मैंने हवा और यह पर वो रुख नी रहा कुछ भी वहाँ पर तो मैं मैंने बनाने का और जो भावी जी ओर है वो रोटिया और पडाठे बना के लाएंगे और मेरे हिस्से में आया है मैंने सिर्फ चटनी बनाई है न्यू येर बस आने वाला है सब अच्छे हो गए है तो चलिए फिर तयारी तो कर लिए मैंने कीचन में सब रात तक ही रुकें तो सबके लिए रजाई कंबल सब मैंने मदब निकाल दी है देखते हैं क्योंकि सोईंगे तो नीफ तंबूला चलेगा और तंबूला की भी सेटिंग कर रखे सारी तो ये मैंने कौन बना दिया है इसमें नाचोस डालेंगे इसमें तो अभी नहीं नाचोस पहले ने डाले क्योंकि सार हो थोड़े सॉप्ट हो जाएंगे इसमें और ये ये जो कबाब वगेरा सब है मदब नॉनवेज है तो इसके लिए मैंने सैलेड काड़ दिया और ये दही की जो मैं बनाती हूं चिकन मटन के साथ जो चट्रियां दही वाली वो काफी टेस्टी बना ये काफी तयार हैं चिको अभी तयार होगा थोड़ी देर में तिंटेंट भी होगा बिल्कुल पार्टी वाले मूड में डांस वाले मूड में आए अब यहालत अभी ऐसी हो रखिया है क्योंकि अभी अभी उठें क्योंकि ठंडा हो रखा आज काफी हवा चल रही है तो मा तो लेटी लिटी और यह है काकू काकू आगया वो अभी तयार होगा उसकी मम्मी लाएगी कपड़े बन के आगया है इसमें चामल होगा बांध रखा और यह सब दीदी रे बिजवा दिया खाना नमस्ते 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 अभी तो देखते हैं अभी तो दिखाएंगे विला तो आइज एको बेचेर पर बैठे हैं तो गाइज यहां पर हो रहा है सारा खाना तियार लेख सकते हो यह कौन सा चिकन है यह हरियाली चिकन है यहां पर बाकी प्रिपेर हो रहा है और यह है क्रीम वाला अफगानी है जो वामने दे दिया और यह और भी और भी है पतीले में तो आइज देखो पाटी चल रही है और सब यहां पर बच्चे है बढ़े लोग बैठे हैं देख सकते हो और यहां पर खाना भी है पर आपकई जहां पर नानी सिसे द्वा से देख सकते हो और पश्वास केक्ट मैसरी चाही है सैन सब्हाबुब मासरा है जहां चल जहाए रहार नानीया सबेर खापे और यहीत जया हैता, मुलों आव टालों था जैना फरार फेलों तो गाइस देखो एक साइड से रोस्ट हो गया है दूसरी साइड पर अटके रखा इनको अभी तो गाइस निकल चुगा है तो गाइस यहाँ पर अभी हम कहल रहे हैं तंबोला और यह रा तंबोला देख सकतो तो गाइस राउंड डू चल चुका है राउंड वन खताम हो गया था और देखो कौन-कौन है विनर्स तो गाइस देखो राउंड थ्री स्टार्ट हो चुका है और राउंड टू के विनर मैं था जिसने चालिस रुबे जीते तो गाइस राउंड थ्री स्टार्ट हो रहा है शायद से लास्ट है और देख सकते हो न्यू यर बस होने ही वाला है कुछ टाइम बचा है अभी तो अपना टाइम विश करते है तो गाइस राउंड फोर भी कंप्रीट हो चुगा और विनर मामी है और वो भी होने वाला न्यू यर तो अभी चलने है उपर देखने है क्या करेंगे केक कटिंग ओरी है गाईस अभी तोड़ देर में टेक सकते हो कैनल या है कनी अभी तो अभी तो आपके अपके अभी तो अपके तेख दो अबिध्यक्र प्रूंच्ट करते हैं तक नसे के बच्चू के नुएर हो गया था आप सभी को भी हपी न्यू येर और देखो हर जगा पटा के पूट रहे हैं और ठंड इतनी जाद हो रही है फॉक भी दिख रही है थोड़ी बहुत देखो पटा के पूट रहे हैं हर जगा वाइज देखो न्यू येर हो चुगा अब सब नाच रहे हैं तो ये है बटर चिकन काफी अच्छा बनाच रहे हैं बनावा था टेस्टी था और ये है मटन जो दीदी ने हांडी में बना रहा था और चामल तो दोस्तों सारे के सारे चले गए महमान और हम भी अब लेट निग ले जा रहे हैं और सारे बच्चे यहीं पर हैं मा भी लेट गई है और चीकू काकू सब के लिए यहां लगा रखा है बिस तरह दोस्तों आप सब को नए साल की बहुत बहुत बदाई हो गुड़नाइट दोस्तों बाई बाई तो बच्चों ने फुलाए थे यह बलून न्यू यर के लिए और चत में तो बहुत तेज हवा थी तो नीचे रूम में रहे गई है बलून